कलेक्टर ने किया औजग निरिक्षण पोधारोपन साहित स्कूल मध्यान बोजन और राशन दुकान की समस्यां मिलने पर हुए नाराज कलेक्टर संदीब जीर ने आज बक्सवा छेतर का आक्स में एक निरिक्षण कर विवस्ताओं का जायजा लिया बक्सवा जनपत के बीमर पूरा गाउं पहुँचे कलेक्टर संदीब जीर ने नदी के पास बनने वारी नरसरी का निरिक्षण की और वन्विवाग की जमीन पर मौजूद अधिकरमट को धतकाल जाच कर हटाने के अदेश दिया और कहा कि पौदारोपन का कारे इसी जमीन प भी बात की साथ ही मौजुद बच्चों का सैक्षिक स्थर जाना साथ ही पढ़ रिया की गौशाला अदूरी होने की शिकायत मिलने पर जनपत सीओ हर्ष खरे एवं इंजिनियर मूल चंदर लोदी को आदेशित करतीवे कहा कि जल्द काम पूरा नहीं हुआ तो कारवाई कर तो कि आज का इंस्पेक्शन रहा और विबिन जो हमारे स्कूल या हमारे कंस्टुक्शन एजनसी का वर्क्स को लेके ताला अभा को जो गौलिटी ओफ वर्क्स को लेके आज का निरिक्षन है कि उनके यहां पर प्वालिटी हो मध्यान बोजन शालाव में समय से मिले और सह मिले बच्चों का एजुकेशन का क्वालिटी सही रहे उसी को लेखे आज का इंस्पेक्शन के दोरा में स्रीमान जी में क्या पाया जो भी इशूस है उसमें डीटेल रिपोर्ट बनेगी और उसी हिसाब से अपन लोग करवा ही कराएंगे चालेंजस जहाँ पे है जहाँ पे ऐसा शिक्षक कम होने की उसको डिजिटली भी ब्रिज करने की कोशिश किया जा रहा है ताकि हम लोग कुछ स्क्रीन वगएर डाले और डिजिटल एजुकेशन पे ले जाए जो कमी को देखते हुए और क्वालिटी जो है उनसे भी क्वालि प्रतिश तक की चूट जी हाँ एक बहतरीन सेल प्रारम 21 मई से आप के लिए न्यू साडी एंड रेडिमेड एमपोरियम लेकर आया है बहतरीन कलेक्शन वो भी जबदस्ट चूट के साथ न्यू साडी एंड रेडिमेड एमपोरियम मना रहा है अपना 33 वार्षिक जा आपको मिलेंगे एक से जब बरदस्ट लेंगे साडी और शॉल्स कलेक्शन वो भी 20 से 60 प्रतिशत तक की चूट के साथ विशाल शोरों नया स्टॉक और आकर्षक चूट के साथ तो देर किस बात की है उठाएं इस मज़ेदार और भाड़ी चूट का फाइदा और खरी साडी और रेडी मेड एमपोरियाम होली गेट मत्रा